हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? Welcome to Shivdas and sons. आज एक फाइनेंशियल मैनेजमेंट में फिर से न्यू चैप्टर करेंगे। चैप्टर का नाम क्या रहेगा हमारा? चैप्टर का नाम है economic order quantity. इस चैप्टर में हम सीखेंगे कि हमें मिनिमम ऑर्डर एक बार में कितना लाना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम economic order quantity. चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम economic order quantity, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे EOQ। बेसिकली ये चैप्टर जो है ये हमारा कॉस्ट अकाउंटिंग से ज़्यादा रिलेट करता है। कॉस्ट अकाउंटिंग में फोर्थ सेमेस्टर या कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर मटेरियल चैप्टर से रिलेटेड। अब समझते हैं ये economic order quantity क्या होता है। वैसे तो वहाँ जिसने कर रखा है ठीक है, मैं दोबारा वो चीज़ें समझा रहा हूँ कि economic order quantity क्या होता है। ऑर्डर का मतलब क्या होता है? माल के लिए जो आप ऑर्डर करते हो फ़ोन उठा के, या फिर लेने जाते हो कि भाई मेरे घर पे इतने सामान भिजवा दो, इतने सामान भिजवा दो, या आप जो भी ऑर्डर करते हो फ्लिपकार्ट अमेजोन, वो ऑर्डर है। क्वांटिटी का मतलब जैसे मान लो आपने कोई भी चीज़ ऑर्डर किया तो उसका क्वांटिटी तो रखोगे ना, एक पीस दो पीस। इकोनॉमिक का मतलब होता है कम से कम, कम से कम। इकोनॉमिक का मतलब है कम से कम ऑर्डर क्वांटिटी हम करें। जैसे मान लो एक बिजनेस है, अब इस बिजनेसमैन को, जो भी बिजनेस है, इसको अपने दुकानदारी चलाने के लिए दुकान में स्टॉक रखना पड़ता है। बिना सामान के इसकी दुकानदारी चल सकती है क्या बताओ? दुकान में सामान है ही नहीं, दुकानदारी हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। तो ये सामान कहीं होलसेलर से खरीद के लाता होगा, है ना? ये सामान जो है होलसेलर से खरीद के लाता होगा, और होलसेलर से सामान खरीद के जो लाता है ये, तो इसके पॉसिबिलिटी ये भी है कि इसके घर के पास हो, इसके दुकान के पास हो। पॉसिबिलिटी ये है कि इनके बीच का डिस्टेंस ज़्यादा हो। नॉर्मली हमेशा डिस्टेंस ना ज़्यादा ही मिलता है। तो ये जब यहाँ से यहाँ जाता है ना, यहाँ से यहाँ जाता है, दुकान का सामान लेने के लिए, तो उसको ट्रैवल करना पड़ता है, है ना। जब यहाँ से यहाँ जाएगा ये तो उसको ट्रैवल करना पड़ेगा ही नहीं करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। और उस ट्रैवल में खर्चा आएगा ही नहीं आएगा? आएगा। तो यहाँ से यहाँ जाएगा तो वो ऑर्डर कॉस्ट का पार्ट है, ऑर्डर कॉस्ट का पार्ट माना जाता है, खर्चा होता है। मान लो यहाँ से यहाँ एक बार मैं जाता हूँ ना तो मेरे दो सौ रुपये का खर्चा आ जाता है। सर ऐसे कैसे दो सौ रुपये? भाई सामान लेके रिक्शे में भी आऊँगा, ऐसा तो नहीं है कि ज़्यादा सामान हुआ तो मैं एक साथ अपने साथ ला सकता हूँ। टेम्पू रिक्शा, आपको पता है यहाँ से रिक्शा थोड़ी दूर भी जाओगे तो बोलेगा पचास रुपये, सामान देखते ही वो रेट बढ़ा देता है, है ना। तो एक तो ये है। दूसरा, ये सामान जब लेके आएगा ना तो इसको सामान रखना पड़ता है। दुकान में चूहे वगैरह है, दुकान में वेस्टेज हो सकता है, कुछ ऐसा सामान है तो इसको एक स्टोर करने के लिए गोडाउन चाहिए, गोडाउन चाहिए, है ना, सामान। अब इसका खर्चा होगा ही नहीं होगा? यहां से सामान लेके आया, सारा दुकान में नहीं रख सकते। आप देखते होगे आज इतना सारा सामान आया तो दुकान में रखते हैं। हर दुकानदार के पीछे दुकान के देखना, पहले एक तो दुकान आगे होता है और उसके जस्ट पीछे ऊपर नीचे कहीं ना कहीं गोडाउन बनाना जरूरी है। तो ये गोडाउन है, तो गोडाउन का भी खर्चा होगा, ये भी एक हमारा एक्सपेंस है, है या नहीं बताइए, बोलिए। एक तो जब हम सामान को लेने जाएंगे तब भी खर्चा होने वाला है, और एक गोडाउन में रखेंगे तब भी खर्चा होने वाला है। उसके बाद जो सामान खरीद के लाएंगे, जो गुड्स खरीद के लाएंगे, वो तो खर्चा है ही है, गुड्स का भी एक्सपेंस है। यानी जब हम सामान को खरीदते हैं ना तो तीन खर्चे आ जाते हैं, आप डिटेल में समझे तो कौन कौन से तीन खर्चे आ जाते हैं बताइए।
Order cost
एक सामान को लाने का खर्चा, और एक
freight का फ्रेट गोडाउन में रखा
गोडाउन का खर्चा, और किस चीज का बता रहे थे आप?
फ्रेट का
फ्रेट, वो तो लाने में हो गया ना। और क्या हो सकता है? और सामान का खुद का खर्चा, तीन ही खर्चे तो है हमारे। अब इस खर्चे से बचने के लिए दुकानदार और बिजनेसमैन चालाकी दिखाते हैं। वो सोचते हैं यार एक बार गया दो सौ, एक काम करता हूं इकट्ठे लिया तो सामान। यही करोगे ना? अगर बोलूं आप कॉस्टिंग कम करो तो क्या करोगे? आप कहोगे भाई एक साथ ही ले आते हैं सामान। तो जब आप एक साथ सामान लाओगे ना, वहां भी आपका नुकसान है, फिर आपको दो गोडाउन लेना पड़ेगा, है कि नहीं? अब एक बार आपने दो सौ तो बचा लिए, लेकिन रखने का आपका किराया क्या हुआ? बढ़ गया। अब बोलोगे मैं धीरे धीरे लाऊंगा, गोडाउन हटाओ, मैं गोडाउन नहीं रखूंगा, तब भी खर्चा बढ़ रहा है। तो यहां पे एक समस्या दिख रही है आपको, कुछ क्या प्रॉब्लम हो रहा है, सामान की कॉस्टिंग क्या है। और कई बार तो आपको ऐसा भी पता है कि सामान के जब रेट बढ़ने वाले होते हैं ना तो सब स्टोर कर लेते हैं लाके अपने पास।
तो इसका समस्या का समाधान क्या होना चाहिए, वो समाधान हमें इस चैप्टर के अंदर समझाया गया है। अब जो सामान को रखते हैं ना यहाँ पे, ये रखने का खर्चा है ना यहाँ पे, इसको बोला जाता है कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग का मतलब रखना, केयर करना, कैरिंग कॉस्ट, जिसको मैं आ, छोड़िए सीसी बाद में लिख देंगे, कैरिंग कॉस्ट। और इस गुड्स का प्रोडक्ट का भी कोई खर्चा होगा, तो तीन खर्चे हैं। तो economic order quantity ऐसा जहां पे ना हमारा लाने ले जाने का भी खर्चा ज्यादा ना पड़े और रखने का भी खर्चा ज्यादा ना पड़े और काम भी चलता रहे। हम साल में अगर पचास हजार यूनिट अगर हम लेते हैं किसी भी प्रोडक्ट का, अगर हम साल में अंदाजा है कि मैं पचास हजार यूनिट बेचूंगा, तो एक साथ पचास हजार अगर खरीद के ले आऊंगा तो उसमें दिक्कत है कोई? बिल्कुल है। स्टॉक पुराना हो जाएगा, स्टॉक को रखने में बहुत खर्चा आ जाएगा, स्टॉक वेस्टेज हो जाएगा, तो नुकसान तो हो गया। अब स्टॉक को मैं बहुत धीरे धीरे लेके आऊं तब कोई फायदा है क्या? नुकसान है। क्या नुकसान है बहुत धीरे धीरे लेके आने पे? लाने ले जाने का खर्चा बढ़ जाएगा, ऑर्डर कॉस्ट बढ़ जाएगा। तो मैं इतने क्वांटिटी लेके आऊं कि दोनों चीजें क्या हो, बैलेंस, यानी इतनी क्वांटिटी लेके आऊं जब ये दोनों हो जाए बराबर। जहां पे कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट इक्वल आता है, जहां कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डर कॉस्ट इक्वल आता है, वहां पे बोलेंगे कि ये ठीक है हमारे लिए, economic order quantity है। मान लो लाने का भी खर्चा 500 पड़ रहा है, रखने का भी खर्चा 500 पड़ रहा है और यूनिट 1000 ला रहे हैं, तो लाने का खर्चा कितना 500, रखने का खर्चा कितना 500 ही पड़ रहा है, दोनों बराबर हो गए ना। और यूनिट कितने लेके आ रहे हैं हम, 1000 लेके आ रहे हैं। बोलेंगे ये economic order quantity है। लेकिन इकोनॉमिक जैसे ही मैं यूनिट 1500 करता हूं तो लाने का खर्चा हमारा हो जाता है हजार की 500 की जगह पे 400, लेकिन रखने का खर्चा 700 रुपए हो रहा है। तो ये economic order quantity नहीं है। तो पहले ये समझिए economic order quantity होता क्या है, ठीक है ना। क्वेश्चन आ जाए economic, what do you mean by the economic order quantity, तो economic order quantity वो क्वांटिटी है जहां पे ordering cost and carrying cost क्या हो, इक्वल हो जाए। अब कैरिंग कॉस्ट की बात करूं ना तो ये घटता बढ़ता रहता है और ऑर्डरिंग कॉस्ट नहीं घटता बढ़ता। घटता बढ़ता का मतलब अगर एक बार मैं लेने जाऊंगा 200 लग गए तो लग गए, लेकिन इसको रखने का खर्चा, मान लो मैं दस हजार यूनिट लेके आया हूं तो इस ये घटता बढ़ता रहेगा। सर कैसे घटेगा बढ़ेगा? मान लो दस हजार यूनिट लेके आए तो दो गोडाउन चाहिए था, धीरे धीरे सामान बिकेगा, जैसे जैसे सामान बिकेगा, मान लो 6000 यूनिट बिक गए तो इस गोडाउन का काम ही नहीं है ना। अब कितने गोडाउन चाहिए? एक गोडाउन चाहिए। तो जब मैं दस हजार यूनिट लाया था तो मान लेते हैं कि हजार हजार किराया, कितने किराए दे रहा था? दो हजार। लेकिन धीरे धीरे वो यूनिट बिकते बिकते मेरा किराया कितना हो गया? एक हजार हो गया। तो ये कैरिंग कॉस्ट जो है वो घटता और बढ़ता रहेगा। तो इसे हम एवरेज लेंगे हमेशा। अगर कोई बोले ना कैरिंग कॉस्ट कितना रहता है तो वो एवरेज बेसिस पे निकालते हैं। मैं वो सारी चीजें फॉर्मूला भी लिखूंगा और समझाऊंगा भी। तो पहले चैप्टर का थीम समझ में आया आप लोगों को कि भाई हम क्या सीख रहे हैं। बहुत सिंपल चैप्टर है, बेसिकली ये कॉस्ट का पार्ट होता है, लेकिन फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्वेश्चन भी पूछा जाता है। चलिए इसको सॉल्व कैसे करना है, वैसे बताने को तो इतनी आ, मुझे बस आपको एक फार्मूला बता दें उसमें भी हो जाएगा, <laughs> लेकिन फार्मूला कैसे ड्राइव हुआ ये भी आना चाहिए। economic order quantity कैसे निकाला जाए, कहा जाता है EOQ, मैं इसको अब EOQ बोलूंगा। कहा गया सर economic order quantity निकालना हो तो two A O divided by C का अंडर रूट, ये होता है फॉर्मूला। सर ए क्या है? Annual demand. सर ओ क्या है? Ordering cost. Sir C क्या है बताइए? बिल्कुल कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग कॉस्ट जो है ना, मैंने बोला मेरा सामान सौ रुपए का है और कैरिंग कॉस्ट अगर मैं बीस परसेंट दूं ना तो इस सामान के प्राइस पे निकलेगा। कैरिंग कॉस्ट हमेशा कैलकुलेट होगा percentage of goods price, goods price, percentage of goods price, ठीक है। ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला लगाइए, सारी इंफॉर्मेशन गिवन होगा क्वेश्चन में और आप फटाफट आंसर निकाल पाएंगे। बात करते हैं, <coughs> अगर आपसे बोला जाए कि टोटल कॉस्ट निकालिए कि आपका सामान लाने ले जाने का, तो मैं बोलूंगा जी जितना डिमांड है हमारा एनुअल, यानी मैं ए लिख रहा हूं, मल्टीप्लाई बाय, अगर दस हजार यूनिट डिमांड है हमारा और एक यूनिट पांच रुपए का, तो मल्टीप्लाई बाय रेट, ठीक है ना, मल्टीप्लाई बाय किससे कर देंगे? ये तो हो गया सामान के खर्चे। मैंने कितने खर्चे बोले थे होते हैं हमारे सामान। अब लाने ले जाने का खर्चा, तो लाने ले जाने का खर्चा मान लीजिए कि मुझे साल में चौबीस हजार यूनिट चाहिए, साल में चौबीस हजार यूनिट की रिक्वायरमेंट है और मैं एक बार में दो हजार यूनिट लेके आता हूं और लाने का खर्चा मेरा पांच सौ रुपए है। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि मेरा पूरे साल में कितना खर्चा आएगा।
सिंपल। क्योंकि आप बोलोगे सर चौबीस हजार लाते हो, दो हजार वन टाइम में लाते हो, यानी आपको आना जाना वहां पे चक्कर लगाने पड़ेंगे बारह, यही है ना। तो पूरे साल में लाता हूं, ए हो गया ये, ये एक बार में मुझे लाना चाहिए, तो economic order quantity बोलता है यही है कि एक बार में कितना लाऊं, है ना। तो डिवाइडेड बाय EOQ इनटू में जो भी हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट है, एक तो ये खर्चा आ गया। देखिए प्रूफ करिए, आप निकालिए, आपने क्या करा, चौबीस हजार डिवाइडेड बाय दो हजार इंटू में पांच सौ, पांच सौ is what ordering cost. चौबीस हजार क्या मेरा पूरे एनुअल का डिमांड है, डिवाइडेड बाय EOQ। एक तो ये खर्चा। तीसरा खर्चा बता सकते हैं कौन सा होता है?
Carrying
Carrying cost. Carrying cost हमेशा पता है क्या होता है? एवरेज। तो कैरिंग कॉस्ट एवरेज होगा तो EOQ, क्योंकि हम एक बार में क्वांटिटी क्या लेके आएंगे बताइए, एक बार में क्या क्वांटिटी लाएंगे बता सकते हैं? जो क्वांटिटी एक बार में लेके आएंगे हम वो कितना है? दो हजार है। लेकिन क्या दो हजार का रख रखाव का खर्चा जितना दो हजार यूनिट है पूरे का कांस्टेंट रहेगा क्या? नहीं रहेगा, वो क्या हो जाएगा? बदल जाएगा, है ना। तो इसका मतलब इसको एवरेज लेने के लिए डिवाइडेड बाय टू, समझ रहे हो बात को, इन टू में कैरिंग कॉस्ट। अगर मैं बोलता हूं कि भाई मेरा कैरिंग कॉस्ट है पांच रुपए, तो पता है कैसे निकालोगे? दो हजार यूनिट आता है, लेकिन दो हजार डिवाइडेड बाई टू अल्टीमेटली हमारा जो कंजम्पशन एवरेज लेते हैं एक हजार यूनिट का, और पांच रुपए का खर्चा है तो क्या आ गया हमारा पांच हजार रुपए का खर्चा। समझे बात? तो टोटल कॉस्ट इस तरीके से निकाला जाएगा आपका। अब एक बार हम फॉर्मूले को समझ लेते हैं। कई बार एग्जामिनर आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑल्टरनेटिव देगा कि मान लो आपका EOQ दो हजार आया है, हम एक बार में दो हजार की जगह पे चार हजार यूनिट लेके आए तो हमारा फायदा है नुकसान है। तो आप EOQ के हिसाब से भी टोटल कॉस्ट निकाल लीजिए, और एक बार में जो एग्जामिनर कहता है इतने यूनिट लेके आओ उसके हिसाब से भी टोटल कॉस्ट निकाल लीजिए। जिस जगह पे टोटल कॉस्ट क्या आ जाए हमारा सबसे कम, वो क्या हो जाएगा मेरा बेस्ट हो जाएगा। अगर EOQ में हमारा टोटल कॉस्ट आता है बीस हजार और जो एग्जामिनर ने बोला है उससे निकालने पे आ रहा है हमारा उन्नीस हजार, तो मैं बोलूंगा भाई एग्जामिनर का ठीक है उन्नीस हजार अडॉप्ट कर लो, सिंपल सी बात है, है ना। चलिए अब देखिए इस फॉर्मूले को समझते हैं कैसे बना। मैंने क्या कहा, जहां पे आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट एक समान आ जाए उसे क्या बोलेंगे, economic order quantity. तो ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला क्या है, A divided by EOQ into में ओसी।
Is equal to E O Q divided by two into में सी, यही बोला है ना, जहां ये दोनों बराबर आ जाए। इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो ये बनेगा। सॉल्व करते हैं, क्या आ गया, टू ए मल्टीप्लाई करेंगे अगर इसको इससे,
तो ए स्क्वायर आएगा ना? अच्छा।
नहीं मैं इसको इससे कर रहा हूं, और ऑर्डरिंग कॉस्ट तो है ही है हमारा, मल्टीप्लाई ऑर्डरिंग कॉस्ट को ना ओ लिख देता हूं और इसको मैंने सी लिख दिया, ठीक है। बताइए मैंने इसको मल्टीप्लाई करा, चलिए जब ये इससे मल्टीप्लाई क्या होगा तो ये क्या बनेगा बता सकते हैं?
Two A O Two A O.
तो मैं ऐसे लिख दूं, सॉल्व हो गया एक। अब जब इधर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा,
E O Q square. E O Q square.
ठीक है ना। अब eoq को इधर ही रहने देते हैं, सी को इधर ले आते हैं, तो क्या करें हम,
Divide.
अब स्क्वायर को हटाने के लिए क्या करें हम,
Under root.
बन गया फॉर्मूला, बन गया ना। तो ये ऐसे ड्राइव हुआ, वो मैं एकदम कहां पे ले गया, शॉर्टकट पे, लेकिन फॉर्मूला बना कहां से, जो बातें मैं आपको थ्योरी बता रहा हूं वहीं से, कि जहां पे हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट समान होता है उसे economic order quantity कहते हैं। अगर मैं ऐसे लेके चलता ना तो फिर समझ में नहीं आता, इसलिए इस फॉर्मूले के हेल्प से आपको समझाया जाता है। समझे बात? तो हम इस पे एक क्वेश्चन भी स्टार्ट करेंगे, बस फटाफट से फॉर्मूला नोट करिए। अगर इसमें कोई डाउट आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं मुझे।